अलग अलग ब्रांड के दो पॉपुलर स्मार्टफोन, एक तरफ poco x6 Pro 5G, वही दूसरी तरफ Realme का Narzo 70 turbo 5G। वैसे तो इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में थ्री थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस देखने को मिल जाता है, क्योंकि एक तरफ poco x6 Pro 5G को बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में एट जी बी की रैम और two fifty six G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। वही दूसरी तरफ Realme के Narzo 70 turbo 5G को सत्रह हज़ार नौ सौ अट्ठानवे रुपये की प्राइस में एट जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। उनका अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए तो एक तरफ Realme के Narzo 70 turbo 5G में MediaTek का Dimensity 7300 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, वही दूसरी तरफ poco x6 Pro 5G में MediaTek का Dimensity 8300 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। अगर परफॉर्मेंस वाइज बात करी जाए तो इन दोनों स्मार्टफोन में से आप लोगों को poco x6 Pro 5G में काफ़ी ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा, क्योंकि एक तरफ Realme के Narzo 70 turbo 5G का जो antutu score निकल के आता है वो सेवन लैक्स ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड निकल के आता है, वही दूसरी तरफ poco x6 Pro 5G का जो antutu score निकल के आता है वो ट्वेल्व लैक्स नाइन्टी फाइव थाउजेंड निकल के आता है। अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को खासकर गेमिंग के लिए लेने के लिए सोच रहे हो तो इन दोनों स्मार्टफोन के जी एफ एक्स स्कोर यानी गेमिंग स्कोर को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जब इन दोनों स्मार्टफोन में थर्टी मिनट तक गेम को प्ले किया गया तो एक तरफ poco x6 Pro 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो 7300 निकल के आता है, वही दूसरी तरफ Realme के Narzo 70 turbo 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है 4100 निकल के आता है। तो एक बात तो क्लियर होगी, poco x6 Pro 5G की प्राइस अगर ज़्यादा है तो आप लोगों को one of the best powerful gaming processor भी देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए, जिस तरह गेमिंग परफॉर्मेंस के मामले में क्लियर विनर निकल के आता है पोको का X6 Pro 5G, उसी तरह डिस्प्ले की क्वालिटी के मामले में भी क्लियर विनर निकल के आता है पोको का X6 Pro 5। 6.67 inch की 1.5 के रेजुलेशन वाली एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले के बेजल काफी कम देखने को मिल जाते हैं और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और डिस्प्ले में एच डी आर टेन का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Realme के Narzo 70 turbo 5G में 6.67 इंच की full H D plus AMOLED display देखने को मिल जाती है और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, पर डिस्प्ले में एच डी आर टेन का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता। दोनों स्मार्टफोन का अगर I P rating की बात करी जाए तो कम प्राइस होने के बावजूद भी बेटर हो जाता है Realme का Narzo 70 turbo 5G I P sixty five की रेटिंग देखने को मिल जाती है। वही दूसरी तरफ poco x6 Pro 5G में I P fifty four की ही रेटिंग देखने को मिल जाती है। इन दोनों स्मार्टफोन का अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए तो एक तरफ poco x6 Pro 5G के बैक में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 64 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी के दो कैमरे एट प्लस टू मेगापिक्सल के मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। कैमरे में OIS का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। फोन के बैक कैमरे से 4K वीडियो भी आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं। वही दूसरी तरफ Realme के Narzo 70 turbo 5G के बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी का दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। कैमरे में OIS का सपोर्ट तो देखने को नहीं मिलता है, पर फोन के बैक कैमरे से 4K वीडियो भी आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं। दोनों स्मार्टफोन का अगर सेल्फी कैमरे की बात करिए तो प्राइस में तो 3000 रुपीस का डिफरेंस देखने को मिल जाता, पर इन दोनों स्मार्टफोन के सेल्फी कैमरे में इतना ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि एक तरफ poco x6 Pro 5G में भी 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, वहीं दूसरी तरफ Realme के Narzo 70 turbo 5G में भी 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। स्मार्टफोन का अगर स्टोरेज टाइप की बात करी जाए तो उसमें तो काफी फास्ट आता है। पोको का X6 Pro 5G UFS 4.0 का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ Realme के Narzo 70 Turbo 5G UFS 3.1 का स्टोरेज टाइप देखने को मिल जाता है। वही एक तरफ Poco X6 Pro 5G में NFC का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, वही दूसरी तरफ Realme के Narzo 70 Turbo 5G में NFC का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। ऑडियो जैक की अगर बात करी जाए तो एक तरफ Realme के Narzo 70 Turbo 5G में 3.5 mm जैक का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जबकि Poco के X6 Pro 5G में 3.5 mm जैक का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। बैटरी सेगमेंट की अगर बात करी जाए तो एक तरफ Poco X6 Pro 5G में 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है, 67 वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ USB type C port का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ Realme के Narzo 70 Turbo 5G में 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है, 45 वाट के सुपर वोक चार्जिंग के साथ USB type C port का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी फीचर के लिए दोनों स्मार्टफोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। तो अब बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को लेने का मन बना रहे हो, कंफ्यूज हो कि कौन सा स्मार्टफोन लेना सही रहेगा, तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करता हूं कि आप लोग थ्री थाउजेंड रुपीज ज़्यादा खर्च करके Poco X6 Pro 5G को ही बाय करें, क्योंकि आप लोगों को one of the best powerful gaming processor देखने को मिल जाता है, 1.5 के रेजोल्यूशन वाली बेस्ट क्वालिटी की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, एक अच्छा कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है, ज़्यादा फास्ट स्टोरेज टाइप का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है और ज़्यादा फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि इक्कीस हज़ार रुपये के प्राइस में और किसी स्मार्टफोन में ये सब कुछ देखने को नहीं।